गुड मॉर्निंग दोस्तों कैसे हैं आप लोग मैं उम्मीद करती हूं कि आप सभी बहुत अच्छे हैं मेरा पूरा परिवार जो मुझे देखता है स्वस्त है हेल्दी है तो बस आज पौने 6 वजे मैं उठी थी और 6 वजे से मेरे काम सुरू हुए थे थे थोरी तव्यत आप लोग को बताया ही था थ्याहे 地 ढॉन रहे तो मैं तो इसलBay तो भी आहे लेट उठी करें नहींTINई 5 विजे जैसा आप लोग जानते उठी जाती हूं तो बस दवा ले ली हूं दवा दिखाके आई थी मैं तो को जो दिदवा लिए और सुबह खाली पेट इसमें घी मिला के जैसे एक चमच आपने मिस्ट्री पाउड़र लिया एक चमच घी मिलाया और देशी घी सुद्ध घी रहेगा तो बहुत ही अच्छा है तो बस इसको मिला के सुबह शुबह ले लिजे खाली पेट और बस अम नास्ता बनाने में लग और मैं आप लोगों से भी यही बताना चाहूंगी तो जैसे मैं हॉस्पिटल एमेच यह फॉस से हैं तो हम लोग का आर्मी हॉस्पिटल होता है उसमें दिखाया करती थी अभी मैंने कहीं प्राइबेट में जाके दिखाया है तो अभी मुझे जाद ही गरवर लग रही थी का तो लेकिन उन्होंने एक बात बोली कि खाली पेट बतलब जैसे जिनकों भी सरदर्ध होता है उनको बस यही कहना चाहूंगी कि सुबह के टाइम में खाली पेट ना रहें सुबह नास्ता टाइम पर कर लेना चाहिए तो उन्होंने यहीं बोला कि सुबह आठ बज़ते दस्क वगएरा जो होता है वह नहीं फुल पेट नास्ता जिसे रोटी पराठे का होता है वह करना जाएंगे तयार हो गए देव और हो गया है टाइम इस्कूल जाने का खरीव है यह नहा के मंदिर पहुच चुके है तो बस अब मैं भी फटा-फट से नहाओंगी सारी तयारी अपना नास्ता बन चुका है मौसम ठराब हो चुगा है तो यह जा रहे हैं इस पूर बिच्छा जा रही है छोड़ने तो बस मैं चलूगी अब खटा-फट से नहाओंगी मंदिर में यह पूजा करने मतलब पूजा की तयारी कर रहे है ताकि मैं भी पोच जाओंगी जल्दी-जल्दी साथ में हो जाए तो बना लेती हूं तो बस गड़ी में सवासाथ हो गए हैं और मेरा पानी गरम हो रहा है बात्रूम में तब मैं जाओंगी नहाने के लिए नहा के मेरे लिए पानी लगा के चले जाते हैं कई बार मुझे ये कमेंट आते हैं कि किस टाइम पर नास्ता बनाते हो किस टाइम पर खाना बनाते हो यह кि-प्लिस टाइम बता दिया करिए तो अकसर क्या होता है साथ आट बुजे तक मैं नास्ता बना लेती हूँ पहले लेकिन जैसे छुट्तिया चल रही है तो सीधे नहाना हो जाता है शाफ सफाई करने के बाद नहाना करके फिन नास्ता बना लेती हूँ और जो भी स्कूल जाना रहता है तब मैं सुबह क्योंकि ठंडियों में तो लेट स्कूल रहता है ठंडियों में सुबह साफ सफाई करके नहा के भी नास्ता बना लेती हूं लेकिन गर्मियों में नहीं हो पाता है गर्मियों में क्या होता है कि पहले उठी थोड़ी सी साफ लगाए फिर किचन में लग गई नास्ता बनाया इस्कूल भेज दिया साथ बजे तक बन गया नास्ता हमारा इस हांदी आई कि तब पर बीज़ी है विट मानी प्लूट अब इनको टल लग रहा को बजा रही है मौसम खराब हो गया आज तो गर्मी बढ़ रही थी इसलिए मौसम खराब हो गया है आंधी तुफान आ गया है और बूना बांदी भी हो रही है तो ठंडा हो जाएगा मौसम देहरा दुन की यह भी बहुत अच्छी खासियत है गर्मी जैसे ज़्यादा बढ़ने लगती है तो बारिश वगयरा हो जाती है मौसम ठंडा हो जाता है तो हम लोगों की पूजा पाठ हो गई और आज दिन गुरुवार था ब्रहस्पतिवार तो इस दिन मैं कथा पढ़ती हूं प्रहस्पत देव की एक कथा होती है पहले मैं ब्रत रखा करती थी तो अभी यह सबसे जादा मुझे मुझे मुसीबत तभी से भी जब से माइग्रेन हुआ सरदर्द हुआ और यही चीजे डाक्टर बोलते हैं कि खाली पेट ना रहें और ब्रत रहो पूरे दिन खाते रहो यह भी नहीं अच्छा लगता है इसलिए मैं कम ब्रत करने लगी नहीं पहले तो बहुत ब्रत रखती थी नीरा जली ब्रत रखती थी जिसमें पूरे पूर 8 बजे ही हो जाना चाहिए मेरा 9-10 बच जाता था तो डॉक्टर ने यही बोला कि 8 बजे तक यहां पर मैं नास्ता बगरा करके यह ड्यूटी चले गए हैं और मैं थोड़ी देर फोन पेपर यह सब अपना देख ली क्योंकि वीडियो भी एडिट करने रहते हैं तो इस बी आ रही हूं ऐसी लेसोन प्याज ही मिर्च यह सब डालके बस चौक लगा दूंगी दाल में हल्दी नमक डालके उबाल लिया था तो खाना और नास्ता मतलब साम तक आप लोग भी अगर सरदल्द होता है तो इस टाइम पर किया करें अभी देव स्कूल से आए हैं और आज हा दू अरे बचा कि गया है तो हो सिन कमेंट किसी का आया था कि हलमेट लगा लेना चाहिए जो सब्सक्राइब कर HIS हैा था ज़elli बचने की लुट से मौसन थोड़ा सा ऐसे हो रहा है धुन्दला सा तो बस हम चलें सफर पर अपने तो यहां पर हम सॉपिंग कर रहे थे फॉल लेनी थी मुझे साड़ी की दिख्था ने लिया है बोरोलीन बहुत पहले बोरोलीन लगाया करते थे और यहां पर दुकान वाली बोल रही थी मैंने का बेटा ले आओ साड़ी ले आओ तो आपकी बेटी है यह तो बेटी लगी नहीं रही है आपकी नदा लग लग रही है तो घर पहुंचने के बाद मैंने चड़ा दी है चाय साम का समय होने वाला था तो बस चाय और बिस्कित मैंने मेरा मतलब कुछ बनाने का मन नहीं था और मैंने शुबा की चाय तो बंद कर दी है डॉक्टर ने बोली थी तो साम साम को पी लेती हूं एक कप तो मैंने का चाय पी लेती हूं तब कुछ काम किया जाए तो फॉल लेकर आई थी तो मैंने का साड़ी में चलो फॉल लगा लेते हैं तो क्यूंकि आप लोग को बताए गाओं भी जाना है और मुझे कई बार ना ऐसे कभी कोई बहन बोल देता है तो कभी कोई दिक्षा के साथ ना जाती हूं तो कई बार ऐसे लोग बोल देते हैं तो दिक्षा हसती है मम्मी ऐसा क्यों बोलते लोग तो होता है कई बार ऐसा हो जाता है और आप लोग जो पुराने सब्सक्राइबर हैं उनको पता भी होगा पहले भी मैंने यह बाते बताई है तो बस मैंने फॉ का समय हो गया है जाड़ू लगा लूँगी अब हम लोग गए थे मंडी और वहां से सब्जियां लेकर आए हैं पैदल पैदल चल के आए हैं पैदल ही गया थे बहुत भार यह थेला जिक्षा ने मैंने सुझाए कि चलो मैं हेल्प कर देती हूं लेकिन बोला नहीं ममी रहने तो थोड़ी देर मैंने पकड़ा वाक हो गई थोड़ा बहुत पैदल भी चलना चाहिए मंडी जादा दूर है नहीं अब चलते हैं खाना बनाते हैं तो बस फटा-फट से खाना बनाया है और समने खापी लिया है और उसके बाद जो चीजें आटा वगएर थोड़ा बहु किया करो मैं आके फिर मुझे खाना दे दिया करो तो मैं गरम करके फिर इनको बाद में दे दे देती हूं तो सबजियां वैसे ही पड़ी थी क्योंकि लेट हो गया था तो सीधे खाना बनाने में लग गई थी अब निकाल के रखूंगी क्योंकि सबजियां पॉलिथिन में खराब हो जाएंगी यह ड्यूटी से आ गए हैं तो यह बोले जब तक सबजियां रखो तब तक मैं लेट जाता हूं थोड़ा रेस्टिकल लेता हूं और मौसम खराब हुआ था बारिज भी हो गई थी इसलिए ठंडा मौसम हो गया तो बाइक से जब आये तो ठंड लगी क्योंकि गर्म वाला कपड़ा तो पहने नहीं थे तो आके मोटा वाला कपड़ लेकर लेट गए हैं क्या डूंड रहे हैं तोट लेकर बीमार हो कमट ऐसी हो गई है टेड़े टेड़े चल रही है यह रही है देव भी काम कर रहे हैं घड़ी में बज रहे हैं साड़े दस वैसे हमारा दस बजे तक हो जाता है लेकिन आज यह आए हैं ड्यूटी से लेट और मेरी फ्रेंड भी आ गई थी साम को कुछ तो उसकी वज़ा से लेट हुआ सब का मुह धोलाई ब्रस कराई सब चल रहा है अधिक्षा मेरी तेड़े चल रही है कमर पकड़ ली है तो अभी इनको दवा दूंगी दिप उजा रही है मूब मलने के लिए दीदी को यह भी खाना खा रहे हैं यह हम लोगों ने खाना पीना कर लिया था आज के लिए खा रहे हैं क्यों जी हल ठीक है क्या वह फ्लूटो को वह तो पूरे टाइम में करता रहता है उसको बस यही इन लोगों को सिखा लें को उसको बिल्कुल भी वह मत करो ताकि हम लोग चले जाने तो उसे कोई दिक्कत नह करता है मियाओ मियाओ करती है वह प्यार मत दो इनको प्यार चीए उसी भूख लगी उसी अधिया जाने दो उसको जाने जाने जो नहीं भाई तो भाई यही टाइम होता है मेरा वी मतलब खाना पीना होके 10 बजे तक मैं प्री होके लेट जाती हूं और आप लोगों website लिक्ति चाने जा और प्याइब कर भाई टाइं करता है एस भीडियोजाने हैं लीडियों इच आइव मिलेगे आप लोगों से एक च्य нашем इसे video वीडियो पसंद आया हो एक लाइक कर दीजिएगा न्यू है तो सब्सक्राइब कर लीजिए अपना धेर सारा प्यार मुझे देते रही है प्यारे प्यारे कमेंट के जरिए जो पढ़ती हूं तो मुझे बहुत खुशी मिलती है और इससे जाला खुश भी रही है बुक्स जब से इनका पौधा बड़ी तेजी से ग्रोथ कर रहा है जो मनी प्लांट इन्होंने टेबल पर लगा रखा न तो खुशी हो रही है हम कोई चीज करते हैं और जब वह बढ़ता है ग्रोथ करता है तो खुशी तो होती ही है वह प्लूटो अभी भी आवा जा रही उसकी मेरे यहा यहाँ पर लोगा करता है जो यहाँ आगार यहाँ यहाँ बाई